शाहरुख खान के बेटे aryan khan के ड्रग्स केस में 24 अक्टूबर को चौंका देने वाली जानकारी सामने आई है। aryan khan के साथ सेल्फी लेने के लिए वायरल हुए शख्स किरण गोसावी के बॉडीगार्ड रहे प्रभाकर सेल ने एक हलफनामा जारी किया, जिसमें उसने कई चौंका देने वाले दावे किए। साथ ही प्रभाकर सेल ने दावा किया है कि किरण गोसावी ने aryan khan को छोड़ने के लिए 25 करोड़ रुपए की मांग की थी। प्रभाकर सेल के मुताबिक ये मांग गोसावी ने एनसीबी चीफ समीर वानखेड़े की ओर से की थी। प्रभाकर सेल किरण गोस्वामी के बॉडीगार्ड रह चुके हैं। साथ ही वो aryan khan के क्रूज ड्रग्स केस में एनसीबी के गवाह भी हैं। किरण गोसावी वही शख्स हैं जिसने आर्यन के साथ सेल्फी ली थी। सोशल मीडिया पर ये तस्वीर वायरल हो रही है। अब किरण गोसावी ने प्रभाकर सेल के इन दावों पर चुप्पी तोड़ी है। गोसावी ने बताया है कि वो समीर वानखेड़े को जानते तक नहीं है। प्रभाकर सेल के मुताबिक गोसावी और सैम ने अपनी बातचीत में 25 करोड़ रुपए की मांग की थी, लेकिन 18 करोड़ में मामला सेटल करने को राजी हो गए थे। गोसावी ने कथित रूप से कहा था कि इस 18 करोड़ में से 8 करोड़ समीर वानखेड़े को जाएँगे और बाकी बचे पैसे दूसरों में बटेंगे। प्रभाकर सेल के दावों के बाद एनसीबी ने बयान जारी कर उसके इल्जामों को झुठला दिया था। मुत्था अशोक जैन ने एक बयान जारी कर कहा कि ये मामला कोर्ट में चल रहा है, ऐसे में इस केस के एक चश्मदीद के तौर पर उन्हें कोर्ट के सामने इसे जमा करने की ज़रूरत है, न कि सोशल मीडिया पर। उन्होंने ये भी कहा था कि जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े इन इल्ज़ामों को सिरे से खारिज करते हैं।